धम्मपद गाथा क्रमांग 119 और 120 आज दिनांग 27 जुलाई 2020 ये गाथा ये देशना तथागत भगवान बुद्ध ने स्रावस्ति के जेत्वन विहार में रहते समय ही दी है और वो भी वो विहार बनाने वाले अनाथ पिंडिक को उनको उद्देश करके ही दी है पापु पस्चति भद्रं यावं पापं नपच्चति यदान पच्चति पापं अथ पापु पापानि पस्चति भद्रूपी पस्चति पापं याव बद्रं नपच्चति यदान पच्चति भद्रं अथ भद्रो बद्रानि पस्चति कि तथागत भगवान बुद्ध स्रावस्ति के जेत्वन विहार में ही रहते थी और एक दिन अनाज पिंडग बुद्ध के पास आया और बुद्ध को बंदन करके वो जब सामने बैठा था तब तब ही बुद्ध ने इन दो गाता की देशना अनाथ पिंडग को उद्देश करके ही दी है यह अनाथ पिंडग जिसका पहला नाम सुद्ध था बहुत भड़ा धनी सेट था अनाथों को दान देने वाला है बहुत धन था उसके पास और उनके ब्रांचेज भी बिजनेस के जहां महा थे, हर जगा उन्होंने भोजन शाला लगाई थी, जहांके जिस सहर में किसी को जो भी कोई भूगा है कोई भूगा ना सोये, जिन्ने भोजन की जरूड़त है, उन्हें ये फ्री ऐसा भोजन देता था, उसका नाम अनाथ पिंडग पढ़ गया है, नाम तो सुद अनात में जब बुद्ध वहां पर पहला धम्म चक्रप्रवर्टन के लिए गए थे और वहां रहते थे तब वहां अनात पिंड़क अपने रिष्टिदार की यहां गया और बुद्ध से पहली मुलाकात हुई बहुत प्रभावीत हुआ बुद्ध से मिलकर और बुद्ध को विनंति करके कहने लगा है वो तो सुरतापन बुद्ध को मिलते वराबर हुए है पहला प्रभचन सुनते ही और तब वो बुद्ध को कहने लगा कि भगवान इतना उचा गया है यह हमारे स्रावस्ति सहर में भी आप शिखाए तो बहुत अच्छा है बहुत बड़ी नगर जगह खोचता है कि जो सुटेबल जगह हो जेत कुमार का एक बड़ा सुन्दर भगीचा उन्होंने अपने स्वयम के लिए बनाया था अपने आनद के लिए अपनी मजा मोज के लिए तो बेचना नहीं चाहता था लेकिन इस सुन्दर जगह होने के कारण सहर में वैशी जमीन थी लेकिन वो जगह उसको बहुत अच्छी लगी इसलिए उसने वो जगह खरीदने का संकल्प किया जेत कुमार आसानी से बेच नहीं रहता है लेकिन उसके पीछे लगा कि बोलो भाई कुछ भी किमत बोलो लेकिन ये जगह मुझे खरीदनी है तो यह भाग जाए न दिमारी जमीन खरीद ली किमत तुमने बता दी खरीद ली ऐसा करके उने और ये सोना बिछआ दिया वहाँ पर जमीन पर और सोना भी चा कर जमीन का मुल्य दिया जेतकुमार वो राजा का लड़ा था बड़ा प्रभाईत हुआ कि इतनी जमीन इनके पास है सब कुछ इनके पास है और जमीन की किम्मत तु इतनी है ही नहीं और ये सारा सुवरन मुद्रा बिचा कर इसको खरीद रहा है किसलिए खरीद रहा है मैंने का मेरे लिए नहीं खरीद रहा हूं ये तदागत संविक संब्ध के लिए खरीद रहा हूं कि जिससे बुद्ध यहां आएंगे यहां वो धान भावना सिखाएंगे मुक्ति का मार्ग सिखाएंगी लोगों का कल्यान होगा और एक भी आदमी ये दी इस मेरे विहार में उस रास्ते पर चल कर मुक्त हो गया एक भी आदमी अरहत बन गया यहां आकर तो मेरे धनकातु मुल्य उतना नहीं है तो यह भी अपड़ा प्रभाईत हो कहा है जेतकोवार उसने का ठीक है भी जमीन तो अभी आपने ली है लेकिन जो पेड़ पवधे उसको उसको मैं दान देता हूँ ज़ो भी तो मारी चेतना है उसने पवड़ वो दान दे दिया और अनायत पिंड़क तपसे इतना बड़ा विहार बनाया कि हजारों लोग महार रह सके हजारों कुटिया बनाई हरे एक विक्षू के एक एक कुटि बुद्ध के लिए बहुत अच्चा उन्होंने गंद कुटि बनाई और सभी के लिए आवास पिर उनका चक्रमंद के लिए गारड़ अनिया सारी सारी चीज़े उन्होंने पूरी तरह वाँ पर बनाई और 54 करोड रुपया उन्होंने खर्चा किया उन दिनो अब 2650 साल पहले के 54 करोड आज के कितने हो जाएंगे लाखों हजारों करोड हो जाएंगे तो इतना दान उन्होंने दिया और दान देकर शांत नहीं बठा वो हर दिन दिन में तीन बार बिहार बेजाता था सुबह दुपर में शाम को भी और उसी प्रकार वो अपने रिष्टेजारों को लेकर जाता लड़के बच्चों को लेकर जाता और वहां जाकर हर पुर्णी मा के दिन उपोसत वुरत का पालन करता है हर अश्टमी के दिन उपोसत वुरत का पालन करता है वो स्वयम करता है उनके परिवार के सभी लोग करते हैं इतना ही नहीं तो उनके हां सेप्ड़ो नवकर चाकर थी वो सभी को करवाते हैं अब जब उ अश्ट सिल का पालन करवाने लगाता है और इस प्रकार बहुत बड़ा उसने काम किया हर दिन वो विक्षु को दो हजार विक्षु को नितिनियम्ब भोजन देता था कभी पांच हजार विक्षु कभी दो हजार विक्षु तो हर दिन तो इस प्रकार का इतना बड़ा दायक जिनोंने स्रावस्ति में इतना महान विशाल विहार बनाया और उसको नाम दिया जेत वन महा विहार तो महात अतागत बुद्ध रहते थे और ये अनात पिंडि ये धंब में बहुत आगे बढ़ते रहा उनको तीन लड़किया थी जो दो लड़की थी दो बेटी तो एक का न दूसरों का नामता महा सुबध्धा जो बड़ी थी और दूसरी थी चोटी चूड़ सुबध्धा तो वो दोनों की विशादी हो गई वो सारे विपश्चना करने वाले थे उसके बाद तिसरी लड़की थी सुमाना तो यह सुमाना उनकी जो लड़की थी उन्होंने शाध भी नहीं किती और उनकी मृत्यू भी हो गई तो मृत्यू होकर वो तो सक्रदागामी अवस्था में पहुंच गई अपनी पिताजी से भी एक स्टेजू पर ऐसा उनको लाब हुआ अफल मिला उनको तो यह सारा करते हुए अनाथ हमेशा उनके साथ ज्यादा धन रहा नहीं सब्सक्राइब तो एक अवस्था इसी आती है जैकि पैसा उनके पाद ज्यादा नहीं रहा नहीं इस बहुत सारा धन उन्होंने दान दे दिया वो विहार में जाता है कभी उनके घर में जो मिठी थी जो धनी था जहां वहां से मिठी लाई दूर दूर से अच्छी उबजाओ मिठी घर में लगाई थी तो मिठी लेकर कभी जाता है अब तो इतना धन्य मेरे पास मिठी लेकर जाकर वो स्रावस्ति के बुद्ध विहारों जो पेड़ थे उस पेड़ों में के पेड़ों के जगव पर जाकर छोड़ता है कि अच्छे यहां पर उपा जा जाए अच्छे फिल मिले तो भावना बड़ी उठी ऐसा हो करते रहा है इसके बाद परिश्टिति उठके थोड़ी बिखड़ गई लेकिन फिर परिश्टिति बदल भी गई परिश्टिते में चड़ाओ उतार होता है वो जब धनी था उन्होंने अठरा करोड रुपे एक नदी के पात्रे के नजदिक छिपाए रखे थी तो नदी के बाहा में वह सारे सुवर्न बुद्राई बहिके चली गई कुछ अठरा करोड उनके रिष्टे व अपनी बिजनेस पार्टनर को जिनको उनको उतारर दे रका अब यह सुरतापंदब बनने के बाद उनके मांगने की इस्चा नहीं होती थी कि उधार्द रोग कैसे मांग वो गए मांगने के इच्छा नहीं होती थी उटकी तो मांग भी नहीं रहा था उटको तो इस प्रकार पैसाउं का कम होते गया और उनके यहाँ एक देवता थी उनके द्वार पर वो देवी वो देवता उनको बहुत सपोर्ट करती थी अब यह देवता भी कभी कभी विक्ष्णों को देखकर बुद्ध को देखकर वो गुशा होने लगी कि मेरा मालिक हमेशा उनको दान देता है यह करता है वो करता है अब तो यह का पैसा भी इसके पाद ज्यादा नहीं रहा है तो गुश्य हो कर वो अनात्पिंडिक को समझाती है देवता उनकी कि अब ज्यादा द्यान दान देना बंद करो दान मद्दो और पुछ पहित्र के बारे में अनब सनब बोलने लगी तो उसने देखी ये विद्ध के लिए भिक्षों के लिए उसने उनके घरमें रहने वाली सुरू से रहने वाली प्रियत देवता को उसे रहाठा ढ़क। उनने की अई तुम चली जाओं तो वो चली गए रोते रोते अब रोते जाकर वो जो देवी थी देवता थी वो जाकर चातुर महाराजी का देवता उनको मिली और सक्र देवता को मिली और मिलने के बाद उन्होंने कहा अले तुनी कितना गल्ती किया तुम बुद्ध के बारे में ऐसा कभी मत बोलो, बुद्ध के बारे में बुरा सोचो मत कभी, वो तो इतने महान है, उनके बारे में तुम्हारे चित्त में यह भाव आया ही कैसा, इस प्रकार का सक्र देवता ने और चातुर महाराजी का देवता ने, उस देवी को खरा आने का प्रयास को भुर स्टारी बदत करो तो व जाकर अनादफ कर दॉक OH आपको दी fan आपके बारे में में पेरी में ऐसा है सवाब आ गया मुझे मअफ कर दू बदेन माफ कर दिया और फिर यह सहायक बनी जिन पर उन्होंने जिनको उधार दिया था जो मांग नहीं रहाता है यह देवी देवता उनके यह अलग-अलग रूप में जाकर उनको धन लवटाने के लिए कही रही थी और इस तरह उनके पास जो उन्होंने दिया हुआ दन था ओभी लवटाया अब बहुत और भी धनी बन गया कोई पैसी की कमी नहीं बहुत धनी बन गया उसका एक लड़का था उसका नाम था काड नाम था अकेला लड़का वो भी हमेशा अस्टसिल का पालन करता धमवरस्ते पर चलता और उनकी जो पत्नी थी काड की यह इनकी जो बहुत अनात्विड़क की उनका नाम था सुजा था और यह सुजा था यह विशाका की छोटी बहन थी वो बुद्धग्या वाली सुजाता अलग है जुनोंने बुद्धा को खीर दिती वो अलग थी या स्रावस्ति की सुजाता जो विशाका मिघारमाता की मिगार माता विशा का कि छोटी बहन तो वो छोटी बहन इनकी बहू थी अनात्य पिंडिक की तो इस तरह ये बड़ी धनी परिवार एक विचार से चलने वाले सद्धम्ब के रास्ते पर चलने वाले और इनकी परिष्टिती बदल भी गई एक बार अनात्य पिंडिक के ही कार स्रावस्ति में बोधी रुक्षा लाया गया जब बुद्ध महा नहीं रहते थे तो अनात पिंड़क कहने लगी कि भगवन जब आप नहीं रहते हो तो उपास उपासी काएं विहार में आती है बंदन करने के लिए कुछ नहीं रहता यहां पर तो भगवन ऐसा करिए जिस बो बोधी रुक्षा की एक एक शाखा है उनका एक पौधा यहां भी लाकर लगा दीजिए ऐसा जब अनात पिंडिक ने सुचाया उन्होंने मान लिया और पिर आनंद और महा मुगल्या यह दोनोंने मिलकर एक दिन में बुद्ध गयास वो पौधा लाया वहां पर लगाया प उस पेड़ के नीचे हम जब ज्यात्राग में जाते हैं कहीं हमारे उपास कुपासी काई वहां जाकर धानबावना करते हैं तो वह पेड़ आज भी है उसका नाम है आनंद बोधी तो वह जब लगाया गया उस समय तथागत बुद्ध ने वहां पर एक रात और दिन चोविस घंटे एक जगव बैठकर उस पेड़ के नीचे वह बैठे और बुद्ध ने आसिरवाद दिया सभी को कि जो जो विक्ति यहां आएंगे तो उन्हें उनकी मंगल मैत्री मिलती रहे तो इस प्रकायर यह जो गाता तथागत बुद्ध ने ये अनाथ पिंडिक को उ थी वो एकदम बदल गई थी और फिर और परिवर्तन आ गया और ये अच्छा उधनी बन गया तो बुद्ध कहते हैं इस गाता में पापो पी पस्षती भद्रंग यावं पापंग न पच्चती यदान पच्चती पापंग अथ पापो पापानि पच्चती यानि जब तो पाप कर्म अकूसल कर्म फल नहीं देते तब तक बड़े मिठे लगते हैं करने वालों को उनने लगता है कि इसी प्रकाइः पुन्यकर्म जब फल नहीं देते हम कुसल काम कर रहे हैं, पुन्य काम कर रहे हैं, कुसल कर रहे हैं, पुन्य काम कर रहे हैं, लेकिन फल कभी जल्दी मिलता है, तो यदि पुन्य काम का फल नहीं मिल रहा अभी, तो उसको पुन्य भी अच्छा नहीं लगता है, मैं तो इतना पुन्य कर र आनन्द आता है उसे इतना आनन्द आता है तो पुन्य कामों ने पुन्य कारियों ने फल देना सुरू किया तो पुन्य कारियों बढ़ते ही जाते हैं बढ़ते ही जाते हैं कम कभी नहीं होते ही बढ़ते ही जाते हैं लेकिन पाप कारों ने पाप कर्मों ने फल देना सुरू लिए तो पापी आदी पाप करना छोड़ देता है मुकर नहीं सकता है कि उपकर निसर के दंड भोग रहा है अपने मन से दंड भोग रहा है तो दंड का पाप पुरुते का जब दंड मिलना शूरू हो जाता है तो पाप करनों वहीं कट हो जाते है कटफ हो जाते है वो आगे नहीं कर सकता है खतम हो गए है तो उसका अंत होता है पापो का लेकिन पुन्य कर्म जो फल देते है तो पुन्य कर्म खतम नहीं होते है फल देने के बाद और भी बढ़ने लगते है और भी बढ़ने लगते है और भी बढ मंगल हो, सब को सुख शान्ती मिले, जैसे अनाज पिंड़क ने अपना जीवन धन्य धन्य कर लिया, अपने धन का, अपने शक्ति का, भयोग उनों ने हजारों करोड़ों के कल्यान के लिए विहार बनवा कर किया, दान दे कर किया, और वो गुद्ध धम्व के साथ अमर बन वो तो चला गया आनाज पिंड़क, लेकिन उनका दान का असर आज भी है, उनका नाम खतम नहीं हुआ, उन्होंने दिया हुआ दान खतम नहीं हुआ, आज भी उस्रावस्ति का बुद्ध विहार है, आज भी वहाँ जगह है, आज खंड़ हर है वहाँ पर, लेकिन आज और भी बल रहा उसके आज़ बाज़े में देखिए तो आज कितनी बड़ी नगरी बन गई है कई देशों के विदेश को लोगे ने वहां आकर बड़े-बड़े बुद्वियार बनाए और उस जगों को ऐसे ही सुरक्षित रखा है तो दान बड़ा कल्यानकारी होता है और यही आनाथ पिंडक को तथागत्बत ने आशिरवात देते हुए यह गाता कहीं थी यही इस गाता का सदेश है सभड़म्म की सेवा में डॉक्टर बदंतRA हुलй बोधी आपकी सेवा में और सभड़म्म की सेवा में डॉकटर byदंतRA हुल बोधी महाथेरों आपको निरोगत्ब मिले, लंबी उम्र मिले, दिरगाई से मिले, बहुत सुक्षान्ति से आपकी जिवर यातरा चलती रहे, यही मंगर महित्री, सबका मंगर हो, सबका मंगर हो.